Hello everyone, welcome to this channel knowledge centre Rkj. दोस्तों SSC MTS exam 2023 का आज यानी 4 मई 2023 को थर्ड शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है और आज पूछे गए रियल जीके क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सा किताब जो है आर के नारायण के द्वारा लिखा गया है। तो कुछ इंपॉर्टेंट बुक है आर के नारायण का, इनमें से जो भी आपके ऑप्शन में था वो आपका जो है सही उत्तर हो जाता। तो आपको दिया गया था, इसका इंपॉर्टेंट बुक है Swami and friends, the guide, the English teacher, the dark room, the bachelor of arts, the financial expert. इसके अलावा एक और है मालगुडी डेज। तो ये भी जो भी आपके ऑप्शन में था वो आपका जो है सही उत्तर हो जाता। एक इंपॉर्टेंट लेखक है विक्रम सेठ, तो इनका कुछ इंपॉर्टेंट बुक है ए सुटेबल बॉय, ये किसका है? तो ये है विक्रम सेठ का। और एक है द गोल्डन गेट, ये भी जो है विक्रम सेठ के द्वारा लिखा गया है। तो नेक्स्ट आपको पूछा गया है राष्ट्रीय जलमार्ग दो जो है किसके किसके बीच है। आपको पूछा गया था कि नेशनल जो वाटरवे है टू या किसके किसके बीच है, तो यह है ब्रह्मपुत्र नदी का सदिया और धुबरी खंड के बीच। इसके लंबाई कुल जो है नौ आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। देखिएगा जिन्होंने मारे हैं सदिया और धुबरी के बीच, उनका बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों अगर बात करें राष्ट्रीय जलमार्ग वन का, तो वन ये है हल्दिया सागर से लेकर जो है इलाहाबाद तक, इसकी लंबाई जो है 1620 किलोमीटर है। तो इसे भी आपको जो है याद रखना है। तो नेक्स्ट आपको पूछा गया था बैडमिंटन कोर्ट की जो है लंबाई और चौड़ाई कितना होता है। तो बैडमिंटन कोर्ट की जो है लंबाई होता है तेरह पॉइंट चार मीटर और चौड़ाई होता है सिक्स पॉइंट वन मीटर। तो यह आपको जो है सही उत्तर हो जाता। तो आपका नेक्स्ट पूछा गया था 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य का है। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन आप सुनने वाले होंगे। यह था उत्तर प्रदेश का, यूपी का जो है हाईएस्ट पॉपुलेशन है। और बात करें सबसे कम का, तो सबसे कम है सिक्किम का। और आपसे पूछे कि भारत का जो है क्या दर है, और आपसे पूछे कि दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो है भारत का लिटरेसी रेट यानी साक्षरता दर क्या है, तो यह है चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट। तो नेक्स्ट आपका पूछा गया है पंडित किशन महाराज जो है किससे संबंधित है। आपका पूछा गया क्वेश्चन है कि पंडित किशन महाराज किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है तबला से। जिन्होंने तबला मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। और पंडित किशन महाराज जो है यह बनारस घराने से हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट है तबला वादक, उन्हें जान लीजिए। तो उसमें है शिवनारायण जोशी, परमानंद जोशी, चंद्रनाथ शास्त्री, अल्लाह रखा खां, शौकत अली जो है, हुसैन खां और जाकिर हुसैन। तो ये सब जो है तबला वादक हैं। तो अगले आपसे पूछा गया था कि शिंजो अबे किस देश का पीएम था, तो शिंजो अबे जो है जापान के पीएम था, जो कि अब नहीं है।
अब उनका देहांत हो गया है और इन्हें 2021 में जो है भारत की तरफ से पद्म विभूषण पुरस्कार भी मिल चुका है। तो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है मल्लिका साराभाई को जो है 2010 में कौन सा पुरस्कार मिला था? तो आपको बता दूं कि मल्लिका साराभाई को 2010 में पद्म भूषण पुरस्कार जो है मिला था। मल्लिका साराभाई जो है विक्रम साराभाई का की पुत्री है और यह जो है कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम की नर्तिका है। तो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि बंगाल विभाजन जो है कब हुआ था? आपको पूछा गया था हिस्ट्री से कि बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो ये 1905 में हुआ था। उसमें वायसराय कौन थे? तो उसमें वायसराय थे लॉर्ड कर्जन। दोस्तों आपसे पूछ दे कि दिल्ली जो है भारत की राजधानी कब बना था, और आपसे पूछ दे कि कलकत्ता से दिल्ली राजधानी जो है भारत का कब बना था, तो ये बना था 1912 में। तो 1912 जो है इसका सही उत्तर है। अगर आपने इसका 1905 मारे हैं तो आपका बिल्कुल सही उत्तर है। तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है हिस्ट्री से कि द्वैध शासन लागू जो है किसने किया था? तो ये बंगाल सरकार में कौन था? रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा किया गया था। रॉबर्ट क्लाइव को जो है बोला जाता है जनक द्वैध शासन का। जिन्होंने रॉबर्ट क्लाइव मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। तो आपको नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है संविधान से कि भारतीय संविधान के भाग चार संबंधित है। आपको पूछा गया है आर्टिकल से कि पार्ट फोर जो है या किससे रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है डीपीएसपी से, यानी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत से। तो ये इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि नाटी जो है किस राज्य का लोक नृत्य है। आपसे पूछा गया है नाटी किस राज्य का लोक नृत्य है, तो नाटी जो है यह नृत्य है हिमाचल प्रदेश का। जिन्होंने हिमाचल प्रदेश मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कृषि जनगणना जो है कितने वर्ष पर होता है, तो कृषि जनगणना होता है प्रत्येक पाँच वर्ष पर। जिन्होंने पाँच वर्ष मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। तो आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था कि धरती के सतह पर जो है कौन सा बल लगता है, तो धरती के सतह पर लगता है गुरुत्वाकर्षण बल। जिन्होंने गुरुत्वाकर्षण बल मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। मैं आपके लिए जो है रियल यानी एग्जैक्ट क्वेश्चन लेकर आता हूं, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। आपको एक क्वेश्चन पूछा गया है कि तैराकी से संबंधित नहीं है, इनमें से कौन जो है तैराकी से संबंधित नहीं है। तो कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है जो उसमें तैराकी से संबंधित है, जान लीजिए पहले। तो इनमें है स्ट्रोक, बैक स्ट्रोक जो क्या ऑप्शन में भी था, ब्रेस्ट स्ट्रोक ये भी आपके ऑप्शन में दिया गया था, जेन, बटरफ्लाई, ट्विस्ट, स्प्रिंट बोर्ड और फ्रंट कॉल ये भी था। तो आपके ऑप्शन में ये दिया था तैराक ये था लेग स्ट्रोक था, तो ये नहीं था। तो जिन्होंने लेग स्ट्रोक मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। बाकी ये सब जो है संबंधित है तैराकी से। और कुछ इंपॉर्टेंट जान लीजिए दोस्तों, जिनका एग्जाम आगे है तो जितना भी स्पोर्ट है उनसे संबंधित जो शब्द है उनको अच्छे से आप रट लीजिए, उनसे आपको एग्जाम में जो है क्वेश्चन डेली पूछ रहा है। तो सब बात करें गोल्फ का, तो संबंधित है गोल्फ से bogey, foursome, stammy tee, pull hole, post lie course, iron putting, the green, limps, caddy और निवाले के संबंधित है गोल्फ से। अगर बात करें बिलियर्ड्स से, तो बिलियर्ड्स से संबंधित है jigger, hazard, bolting, kensa, breakpot, cue, इनलक, इनलक और इनऑफ, ये संबंधित है बिलियर्ड से। इसके अलावा जितना भी है आप आराम से जो इसको खोज करके सब रट लीजिएगा। तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को कब हराया था? काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो आपको बता दूं कि तराइन का जो हुआ था पहला युद्ध 1911 में, इनमें जो है पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को हरा दिया था। और जस्ट इसके बाद जो है एक साल बाद ग्यारह सौ बिरानवे में हुआ था तराइन का सेकेंड युद्ध, और इसमें जो है उसका उल्टा हो गया था। इसमें जो है मोहम्मद गोरी ने इनको हरा दिया था चौहान को। याद रखिएगा, इनमें जो है मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। तो इन्होंने मारे हैं ग्यारह सौ इक्यानवे, तो उनका बिल्कुल सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपको पूछा गया है कि जी वी ए का फुल फॉर्म क्या होगा। आपको पूछा गया था इकोनॉमिक्स से कि जी वी ए एक इकोनॉमिकल टर्म है, इनका फुल फॉर्म क्या होता है। तो इनका फुल फॉर्म होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड। जिन्होंने ग्रॉस वैल्यू एडेड मारे हैं उनका बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों आपको एक क्वेश्चन जो है करंट अफेयर से पूछा गया था, जो कि दिल्ली गवर्नमेंट टैक्स से संबंधित था। तो क्वेश्चन पूरा क्या था नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, और इसका आंसर आप क्या मारे हैं नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। आपको सेल के पार्ट से भी था बायो में, तो क्वेश्चन जिनको याद है नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।